नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे LLOYDS ENGINEERING WORKS। ये एक प्राइवेट सेक्टर कंपनी है और हमारे व्यूअर है, उनकी डिमांड थी कि इस पे वीडियो बनाओ। एंड गाइज इसके फंडामेंटल जरूर देखना, तब काफ़ी चीज़ें क्लियर हो सकती है आपको। तो गाइज पूरा वीडियो देखें एंड तक, जिससे हर एक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच पाए और आप खुद डिसाइड कर पाओगे कि LLOYDS ENGINEERING में हम नया इन्वेस्ट करें या फिर शेयर को हम अवॉइड करें। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, फर्स्ट टाइम विजिट किया है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जहां हम सिर्फ क्वालिटी स्टॉक आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं। तो गाइस सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको क्वालिटी स्टॉक्स मिलते रहे। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है? कंपनी डिजाइन एंड मैन्युफैक्चर करती है हैवी इक्विपमेंट की, machinery, oil and gas, steel plants, nuclear plant boilers and और भी है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। एंड ये कंपनी काफी वेल नोन क्लाइंट के साथ काम करते हैं, चाहे वो कोचिन शिपयार्ड हो, Aditya Birla, Bharat Petroleum, Engineers India, GAIL, Hindustan Petroleum and और भी बड़े नाम शामिल हैं इनके क्लाइंट लिस्ट में। ये बहुत बड़ी बात रहती है जब ऐसे क्लाइंट के साथ काम करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं LLOYDS ENGINEERING ने अब तक कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। एक साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन 89% के आसपास का रिटर्न दिया है, और जब हम पाँच साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन पंद्रह हजार आठ सौ बासठ परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया है। मीन्स अगर किसी ने पाँच साल पहले सिर्फ दस हजार भी इसमें इन्वेस्ट किया होता तो आज उस दस हजार की वैल्यू होती पंद्रह लाख छियानवे हजार दो सौ के आसपास। तो ये सारे डेटा से हमें ये समझ में आ रहा है कि ये एक मल्टी बैगर बन चुका है अपने इन्वेस्टर्स के लिए। एंड मैं हमेशा बोलता हूँ गाइस प्लीज इन्वेस्ट करो, एटलीस्ट आप अपने इनकम का दस परसेंट भी इन्वेस्ट जरूर करें। तो अब देखते हैं LLOYDS ENGINEERING के फंडामेंटल्स कितने स्ट्रांग है। मार्केट कैप करीबन नौ हज़ार करोड़ के आसपास है, पी रेशियो एक सौ तीन है, जहां इंडस्ट्री पी देखते हो तो sixty one point nine eight है। Means as per industry P share काफी महंगे लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव nine है, which means के बुक वैल्यू से सेवेंटी सिक्स टाइम्स ट्रेड कर रहा है ये शेयर। एंड इसके सामने वन की फेस वैल्यू पे है ये share. And no doubt company profit making है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बीस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट बना रही है ऑन एन एवरेज। रेवेन्यू में भी ग्रोथ है as per the data, but valuation wise ये शेयर कंफर्ट नहीं दे रहा है to be very honest. But no doubt company का फंडामेंटल्स काफी स्ट्रांग है, सारे क्राइटेरिया में अप टू the mark है, बट वैल्यूएशन काफी महंगे है। एंड जहां फॉरेन इंस्टीट्यूशन ने अपना स्टेक बढ़ाया है वन पॉइंट थ्री नाइन परसेंट से टू पॉइंट वन टू परसेंट का, तो एक पॉजिटिव अप्रोच मान सकते हो आप ये शेयर के लिए। और अब हम चार्ट देख लेते हैं, थोड़ा टेक्निकल वाइज देख लेते हैं जिससे हम लेवल देख सके। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है अस्सी के आसपास, फिफ्टी टू वीक हाई है इसका नाइन्टी थ्री एंड फिफ्टी टू वीक लो है थर्टी एट। अगर इस लेवल से अस्सी से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको सत्तर, साठ और पचपन के लेवल्स दिखा सकता है। उसके नीचे के लेवल्स पे मिल सकता है because हम शेयर को बॉटम पे नहीं पकड़ सकते। तो जहां हम टारगेट की बात करते हैं तो हमारा टारगेट रहेगा छियासी, छियासी के आसपास का हमारा टारगेट दिखता है। और जैसे ही नब्बे के लेवल्स पे सस्टेन करता है तो ये शेयर आपको सौ की तरफ जाता हुआ नजर आ सकता है, बट वक्त जरूर लग सकता है। ऑलरेडी काफी रैली दिखा दी है शेयर ने, तो शेयर कहीं ना कहीं करेक्ट हो सकता है, चाहे वो टाइम करेक्शन हो या प्राइस करेक्शन हो। But yes, valuation wise share महंगा है और जैसे रिजल्ट्स आते रहेंगे वैसे वैल्यूएशन भी बैलेंस होता रहेगा। और अगर किसी को इन्वेस्ट करना है तो आप गिरावट में सोच सकते हो शेयर के बारे में पचपन पचास के लेवल्स के आसपास। और अगर किसी के पास है तो बिल्कुल बने रह सकते हैं शेयर में एंड लॉन्ग टर्म में बैलेंस शीट और भी मजबूत होती जाएगी एंड आपको और भी ऊपर के लेवल्स दिख सकते हैं। To be very honest guys, ये सारे डेटा से और जितना भी रिसर्च किया है मैंने, ये कंपनी काफ़ी अच्छी है, बस वैल्यूएशन वाइज मुझे ड्रॉबैक लगा, बाकी सारी चीज़ें अप टू द मार्क है एंड आने वाले टाइम में और भी अच्छा रिटर्न दे सकता है। एंड मार्केट को वक्त देना गाइज, पेशेंस रखना, तभी एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है आपको। तो अपने पैसे ऐसी जगह निवेश करें जहां आपका पैसा, आपका कैपिटल सेफ रहे, एक नॉमिनल रिटर्न मिले आपको। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप निफ्टी बीस, I T बीस के बारे में सोच सकते हो, इवन आप एस I P भी कर सकते हो। एंड हाँ दोस्तों, अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज़ अपने एडवाइजर से जरूर सलाह लें एंड सबसे ज़्यादा आप खुद रिसर्च करें। और ये वीडियो को आप सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए ही रखें। I hope आपको ये वीडियो एंड हमारी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अब हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखना। जय हिंद।